कैसा है, जब हम किसी अलायंस में होते हैं तो हमारे साथ में जो हमारे मित्र पक्ष है उनके बारे में भी हमें सोचना पड़ता है, उनका विचार भी हमें लेना पड़ता है। जब नासिक के सीट का जब सवाल आया था तब मित्र पक्ष के वजह से वो सीट हमको छोड़ना पड़ा, लेकिन BHUJBAL साहब भी बहुत बड़े नेता हैं, उनको पता है कि उनका राजनीतिक करियर हमने जब हम देख सकते हैं कि कितना बड़ा है, तो फिर उनको पता है कि अलायंस में रहते हुए हमें मित्र पक्ष की बातें भी सुननी पड़ती है और साथ ही साथ में हमारा पक्ष की जिम्मेदारी भी संभालनी पड़ती है। तो फिर अब आज उनको वो संधि प्राप्त नहीं हुई, लेकिन आगे चल के वो अभी भी महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री है, ऐसा नहीं है कि उनके पास कोई पद नहीं है। इसलिए आगे चल के भी वो वैसा भी उस पद पे रहते हुए आगे चल के खासदारकी का जो लोकसभा का जो नहीं हुआ वो विधानसभा में वो कंसेप्ट करके उसके आगे जब अलायंस में जो ये सीनियर लीडर्स है उनको अच्छा मंत्री पद मिलता ही मिलता है। जैसा अभी उनके पास एक महाराष्ट्र के मंत्रिमंडल में एक अच्छा मंत्री पद है, उससे भी कई गुना अच्छा मंत्री पद आने वाले महायुति के सरकार में उनको मिलेगा और ओबीसी समाज को भी पूरा न्याय राष्ट्रवादी congress पक्ष के तरफ से।
लेकिन।